ओम शांति। आज बाप दादा के अव्यक्त महावाक्य 12 दिसंबर 2021। Aaj ki Murli में बाबा विशेष रूप से जो गुण हमें सिखा रहे हैं वो है अटेंटिवनेस का, यानी सावधानी रखना। जिस मार्ग पर हम चल रहे हैं अध्यात्म के, जिसमें हम अपनी आत्म उन्नति करना चाहते हैं, अपनी स्थिति को ऊंचा बनाना चाहते हैं, इसमें अलर्ट रहना अर्थात जागृत रहना, अवेयर रहना, माइंडफुल होना बहुत ज़रूरी है। सारा दिन में अनेक परिस्थितियां हमारे सामने आती हैं, छोटी-छोटी बातें जो भी हमारे सामने आती हैं, अगर हम जागृत रहें, अपने गुणों का प्रयोग करें समय पर, तो उन परिस्थितियों पर सहज रूप से विजय प्राप्त कर लेते हैं, अपनी स्थिति को और मजबूत और ऊंचा बना सकते हैं। हर कर्म जो हम कर रहे हैं, कर्म तो कर रहे हैं, लेकिन किस कॉन्शियसनेस के साथ, किस अवेयरनेस के साथ कर रहे हैं, वो महत्वपूर्ण है। अगर हम अपने आत्मिक गुण स्वमान में रह कर के कर्म करते हैं, अलर्ट रह कर के कर्म करते हैं, तो उस परिस्थिति के अंदर उस गुण को प्रयोग करके हम सफलता को प्राप्त करते हैं। तो सदा अलर्ट रहना, कभी सावधान रहते कभी नहीं रहते, तो कभी विजय प्राप्त होगी कभी नहीं होगी। लेकिन सदा अगर हम अलर्ट रहते हैं तो हम सदा ही विजय प्राप्त कर सकते हैं। अगर हम सावधान नहीं रहते हैं तो जैसे रोड पर गाड़ी भी चलाते हैं तो कहते हैं सावधानी हटी दुर्घटना घटी। ऐसे ही अगर हम मन के अंदर अलर्ट नहीं रहते हैं, जागृत नहीं रहते हैं, सावधान नहीं रहते हैं, तो माया का कोई ना कोई कमज़ोर विचार या पुराना संस्कार या कोई भी विकार हम पर अटैक कर सकता है और हमारी जो स्थिति है उसको ख़राब कर सकता है। अगर हम अपनी स्थिति को मजबूत बनाना चाहते हैं तो ये अलर्टनेस, अवेयरनेस हम बनाए रखें। सारा दिन में अगर हम इस अलर्टनेस के गुण के ऊपर ध्यान रखेंगे तो हम अपनी स्थिति को बहुत ही ऊंचा और मजबूत बना सकेंगे। तो आज सारा दिन हम अलर्ट रहें और अपनी स्थिति को मजबूत बनाएं। ओम शांति।